चलिए दोस्तों लेके आए हो और एक जबरदस्त टेक न्यूज। और सबसे पहले जो न्यूज दोस्तों वो आ रही एप्पल के iPhone 13 सीरीज को लेकर। ये जो सीरीज है सितंबर या फिर अक्टूबर के महीने में लॉन्च होने वाली और इसके डिस्प्ले के बारे में कुछ खबर आ रही है कि इसके डिस्प्ले जो है वो सैमसंग और एलजी, ये जो दोनों कंपनियां है ये बना रहे हैं। आईफोन 13 मिनी का डिस्प्ले जो है वो एलजी बना रहे हैं, आईफोन 13 का भी एलजी ही बना रहे हैं और प्रो और प्रो मैक्स ये जो दोनों वेरिएंट्स है इनके डिस्प्ले सैमसंग डिजाइन कर रही है। और ये जो है ओएलईडी पैनल होने वाले, साथ ही साथ 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करने वाले। मतलब आईफोन 13 सीरीज में हमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट जो है ये देखने को मिलने वाला है, ये बात इससे कंफर्म हो रही है। तो देखना होगा सितंबर के महीने में जब ये सीरीज आएगी तो चारों ही फोन्स में हमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट जो है वो देखने को मिलता है या फिर नहीं, ये देखना होगा। और अगली न्यूज आ रही है व्हाट्सएप को लेकर। व्हाट्सएप ने कह दिया कि आप प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट नहीं करते तो आपके कोई भी फंक्शन जो है वो लिमिटेड नहीं होंगे, मतलब आप पूरी तरह से व्हाट्सएप का यूज कर पाएंगे। लेकिन आज कुछ अलग खबर निकल के आ रही है, ऐसी खबर निकल के आ रही है कि व्हाट्सएप कह रहा है कि आपको एडिशनल फीचर्स जो है वो नहीं मिलेंगे, मतलब आगे आने वाले जो फीचर्स है वो जिन यूजर्स ने पॉलिसी एक्सेप्ट नहीं की उनको नहीं मिलने वाले, ऐसी व्हाट्सएप की तरफ से खबर आई। अब देखना होगा ये जो फीचर्स है कौन से फीचर्स होते हैं, क्या होते हैं, इसके बारे में कुछ डिटेल्स नहीं आए। जैसे ही डिटेल्स आएंगे मैं आपको इस चैनल पर बता दूंगा। और अगली न्यूज आ रही है रियलमी की तरफ से। वैसे तीन बहुत ही इंटरेस्टिंग खबरें आ रही है रियलमी की तरफ से। रियलमी का डाइजो, ये जो नया ब्रांड आने वाला था, ये वियतनाम में स्पॉट किया गया और इसके अंदर दो प्रोडक्ट्स दिखे, realme Dizo के अंदर आने वाली वॉच और डाइजो के जो ईयरबड्स है वो दिखाई दे। लेकिन ये जो है सीधी तरीके से रीब्रांडेड है, मतलब रियलमी वॉच 2 जो आने वाला है उसका ही रीब्रांडेड करके इस ब्रांड के नीचे लॉन्च करने वाला है रियलमी, और जो बड्स एयर 2 है उनको ही रीब्रांडेड करके इस ब्रांड के अंदर लॉन्च कर रहा है। मतलब कुछ भी फर्क जो है वो नहीं दिखाई दे रहा। अब देखना होगा ये प्रोडक्ट जो है ये इंडिया में किस नाम से आते हैं, क्योंकि अभी तक रियलमी वॉच 2 जो है वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। और अगली न्यूज फिर से रियलमी की तरफ से आ रही है, realme x7 max जो कि 31 मई को लॉन्च होने वाला है। इस फोन को अगर आप प्री रजिस्ट्रेशन में लेते हैं तो आपको रियलमी के बड्स क्यू जो है फ्री में मिल सकते हैं। तो आप जो है अगर realme x7 max को लेने के बारे में सोच रहे हैं तो प्री ऑर्डर्स में ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही बढ़िया ऑफर जो है वो आपको मिल रहा है। और इसी के साथ रियलमी की तरफ से realme GT, ये जो फोन है ये भी इंडिया के अंदर आ सकता है, क्योंकि एक्सीडेंटली रियलमी की तरफ से उनके वेबसाइट के ऊपर ये फोन लिस्ट होते हुए दिखाई दे रहा है। इसका मतलब जून खत्म होने से पहले शायद हमें रियलमी की तरफ से realme GT ये जो फोन है ये भी देखने को मिल सकता है। अगली न्यूज आ रही गूगल की तरफ से। गूगल की तरफ से आने वाली Pixel 6 सीरीज है, इसके कैमरा सेंसर्स के बारे में कुछ लीक्स निकल के आए। ये जो कैमरा सेंसर्स है ये सैमसंग की तरफ से आने वाले, कुछ दिन पहले खबर आई कि सोनी के आने वाले, लेकिन अब खबर आ रही है कि सैमसंग के सेंसर्स आने वाले और साथ ही साथ इनमें गिम्बल स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट जो है वो देखने को मिलने वाला है। अगर ये सारी चीजें होती है तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूं दोस्तों, Google Pixel 6 सीरीज के जो फोन्स है उनके कैमरा से आप बहुत ही बढ़िया तरीके से फोटो खींच सकते हैं।
और अगली न्यूज आ रही है वन प्लस की तरफ से, वन प्लस Nord CE ये जो फोन आने वाला है इसके अंदर Qualcomm Snapdragon 750G ये चिपसेट जो है ये आ सकता है, ऐसी खबरें आ रही है। और ये फोन अंडर 20,000 जो है ये आ सकता है वन प्लस की तरफ से। तो देखना होगा 10 जून को जब ये फोन लॉन्च होगा तो इसके अंदर सच में यही चिपसेट देखने को मिलता है और क्या वन प्लस इस फोन को 20,000 के नीचे लॉन्च करता है या फिर नहीं, ये देखना सबसे इंटरेस्टिंग होगा। और अगली न्यूज आ रही है इन्फिनिक्स की तरफ से। इन्फिनिक्स की तरफ से infinix hot 10 series जो है बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च हो सकती है और शायद जून के महीने में लॉन्च हो सकती है, क्योंकि इस सीरीज के दो फोन्स infinix hot 10 और hot 10 Pro, ये जो दोनों फोन है इंडिया की BIS certificate site है उसके ऊपर लिस्ट हो चुका है। अगर BIS पे लिस्ट हो गए इसका मतलब 2 से 3 हफ्तों में ये फोन जो है इंडिया में आ सकते हैं। बस देखना होगा इन फोन्स के अंदर क्या स्पेसिफिकेशन आते हैं और किस प्राइस पे आते हैं, ये देखना होगा। तो चलिए दोस्तों आज की टेक न्यूज को यही खत्म करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नीचे कमेंट करके बताइए दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा, ये वीडियो आपको पसंद आया नहीं आया, आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइए दोस्तों।